नोटिफिकेशन आ गया टीजीटी का, जिसका आपको इंतजार था, और उससे पहले पीजीटी का नोटिफिकेशन भी आपने देख लिया है। वैकेंसीज बहुत अच्छी वैकेंसीज आने वाली हैं। पीआरटी का नोटिफिकेशन भी जल्दी आपको देखने को मिलेगा, और, और भी यूपी टीजीटी, पीजीटी अगर मैं बात करता हूँ, या एलटी ग्रेड की वैकेंसी की मैं बात करता हूँ, या अलग-अलग स्टेट में जो वैकेंसीज आने वाली हैं, आप सब लोग जानते हैं। एक तो इलेक्शंस हैं तो उसकी वजह से भी आपको वैकेंसी ज़्यादा देखने को मिलेगी, और ये वैकेंसीज आनी आनी है, आप सब लोग जानते हैं। दोस्तों इससे पहले मैंने तीन मॉक बनाए हैं, और तीन मॉक दोस्तों आपके <clears throat> अगर मैं बात करता हूं तो तीन को तीनों के तीनों मॉक दोस्तों आपको देखने को मिल जाएंगे। जाकर देखिए, मैंने जो DSSSB का सीरीज स्टार्ट किया है, इसमें मैं बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रखने वाला हूं, आपके एग्जाम के लिए बहुत यूजफुल होंगे। और हर टाइप का क्वेश्चंस मैं लेकर आऊंगा, चाहे वो सिनोनिम हो, आपका एंटोनियम हो, आपका इडियम हो, आपका फ्रेजेस हो, या दोस्तों ग्रामर का कोई भी क्वेश्चंस हो। आइए बिना देरी के सेशन को शुरुआत करते हैं, और क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने आने वाला है। इससे पहले ये एक छोटी सी इंफॉर्मेशन बता दूं, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों अगर आप इनमें से किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, और आप सब लोग जानते हैं मिनिमम अगर मैं बात करता हूं तो 20 मार्क्स में इंग्लिश पूछा जाना है, तो इन सारे एग्जाम्स के लिए मेरी ये वीडियोस बहुत ज़्यादा यूजफुल होगी, चाहे आप पीआरटी दे रहे हो, टीजीटी दे रहे हो, पीजीटी दे रहे हो, या एलटी ग्रेड दे रहे हो, या फिर दोस्तों केवीएस या एनवीएस में से कोई भी एग्जाम दे रहे हो, बिहार का हो या किसी भी और स्टेट का आप एग्जाम दे रहे हैं, तो चैनल को लाइक और शेयर सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि जो नोटिफिकेशन होगा वो भी मैं बताने वाला हूं। और प्लस दोस्तों जो आपके लिए आपकी जो तैयारी है वो मेरे साथ बहुत ईजी वे में हम लोग साथ मिलकर तैयारी करने वाले हैं। एक्चुअली जो आपको डाउट आए थे इस बार EMRS का पेपर देने में, वो डाउट नहीं आएंगे अगर आप मेरे साथ पूरा सेशन लास्ट तक देखते हैं। जिस क्वेश्चन पे डाउट होगा उस पर वाद विवाद करेंगे, डिस्कस करेंगे मिलकर, ठीक है ना। तो जो दिक्कतें आएंगी उनको दूर करेंगे। तो बिना देरी के सेशन को शुरुआत करते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है दोस्तों, और आज नंबर ऑफ क्वेश्चंस मैंने कम रखे हैं, लेकिन ध्यान दीजिएगा आने वाले टाइम में नंबर ऑफ क्वेश्चंस आपको बहुत देखने को मिलेंगे। क्वेश्चन नंबर वन आपकी स्क्रीन पर है और आप लोग को मुझे बताना है कि राइट आंसर क्या है। टीजीटी एक अगस्त 2021 को क्वेश्चन पूछा गया है। तब तक मैं चाहूंगा सब लोग लाइक शेयर सब्सक्राइब कर लें जो लोग नए हैं चैनल पर, है ना भैया, अपने अपने ग्रुप में सब लोग शेयर कर लो, क्योंकि सेशंस में बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सेशंस मैं आपके लिए लेकर आने वाला हूं। हाँ जी, <clears throat> क्वेश्चन नंबर वन का आपने को मुझे लगता है कि पता नहीं आप लोगों ने पढ़ लिया होगा कि क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर क्या होना चाहिए। <clears throat> कौन बताएगा क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर क्या होगा? देखिए आपको बताना है किसका स्पेलिंग में जो स्पेलिंग है, select the correctly spelled word. Sorry माफ करिएगा, पहले क्वेश्चन है select the correct spelled word नहीं, इनकरेक्टली स्पेल्ड वर्ड। इसको ठीक करिए सबसे पहले तो। देखिए select the incorrectly spelled word, जिसका स्पेलिंग में जो करेक्ट नहीं है। मतलब चार वर्ड आपके पास दिए हुए हैं और चार में से कौन सा वर्ड है जो स्पेलिंग में, ठीक है, क्या होगा, <clears throat> चलिए, जो स्पेलिंग में करेक्ट नहीं है आपको ये बताना है। सॉरी माफ करिएगा, ये नहीं बताना कि जो स्पेलिंग में करेक्ट था, वहां पर जो करेक्ट लिखा था उसको इनकरेक्ट कर दीजिए। पहला वर्ड है इकोनॉमिक्स, सब लोग जानते हैं, है ना, economics that is the name of a subject, spelling एकदम राइट है। टेक्नोलॉजी एकदम राइट स्पेलिंग है दोस्तों। मॉड्यूलेशन एकदम स्पेलिंग राइट है। देखो टेक्नोलॉजी का मतलब सब लोग जानते हैं क्या होता है, है ना, आजकल हम बहुत टेक्नोलॉजी का यूज कर रहे हैं दोस्तों। यहीं पर अगर बात करें मॉड्यूलेशन का स्पेलिंग भी राइट है। इकोनॉमिक्स एक सब्जेक्ट है, सब लोग जानते हैं, शायद मुझे मीनिंग बताने की जरूरत नहीं है, है ना। और technology you know very well. Modulation क्या होता है? मॉड्यूलेशन समथिंग जिसको आप कंट्रोल करते हो, है ना, सामंजस्य बनाना, इसका मतलब ही सामंजस्य होता है। मॉड्यूलेशन मतलब उतार चढ़ाव को कंट्रोल करना, है ना। कभी लाइफ में उतार आता है, कभी चढ़ाव आता है, तो मतलब something that you control, that is called a modulation process, उसको हम मॉड्यूलेशन प्रोसेस कहते हैं। कोई भी मतलब एक तरह से चीजों का उतार चढ़ाव को एडजस्टमेंट, तो यहां पर सिनोनिम आप एडजस्टमेंट लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? एडजस्टमेंट लिख सकते हैं आप। चीजों का, चीजों को एडजस्ट करने का जो प्रोसेस होता है उसको मॉड्यूलेशन कहा जाता है। हाँ जी दोस्तों, गुड इवनिंग जी। टीजीटी की वैकेंसी आउट हो गई है, ये सब लोग जानते हैं, ठीक है ना। और टीजीटी का जो नोट, ऑफिशियल वेबसाइट पर भी नोटिफिकेशन है, जो मुझे तो नहीं मिला अब तक, कुछ लोगों का कहना है ऐसा, मैं नहीं कह रहा हूं। पूरी कंप्लीट नॉलेज मैं दे दूंगा, डोंट वरी, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, तो बताओ जल्दी से किसका स्पेलिंग इनकरेक्ट है। You have to tell me. देखो भाई, ब्रेथलेस, राइट आंसर क्या है? ये स्पेलिंग गलत है तो आपको इनकरेक्ट ही बताना था। B R E A T H L E S S, breathless हो जाएगा, है ना। जब आदमी ब्रेथ नहीं कर रहा है, डेड जिसको हम कहते हैं, क्या कहते हैं? डेड। हम कहते हैं ही इज डेड या ही इज ब्रेथलेस। तो वहां पर समझ में आ गया होगा, ई के बाद ए आएगा, ई के बाद क्या आएगा? ए आएगा। चलिए आगे, क्वेश्चन नंबर वन का राइट आंसर दोस्तों क्या हो जाएगा? फोर हो जाएगा, जिसका स्पेलिंग क्या है? इनकरेक्ट है। कौन बताएगा मुझे? बहुत अच्छा क्वेश्चन है और स्पेलिंग में क्या पूछ रहा है? करेक्टली स्पेलिंग। देखो पहले वाला फर्स्ट जो क्वेश्चन था उसमें पूछा गया था इनकरेक्ट, किसका स्पेलिंग जो है वो इनकरेक्ट है, तो ब्रेथलेस का जो स्पेलिंग है वो इनकरेक्ट था दोस्तों। क्वेश्चन नंबर टू में पूछ रहा है करेक्टली स्पेल्ड वर्ड, किसका स्पेलिंग करेक्ट होगा, किसका स्पेलिंग क्या होगा? करेक्ट होगा। तो कौन बताएगा मुझे कि राइट आंसर क्या होना चाहिए? जल्दी से देखिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और एग्जाम में कई बार पूछा गया है। लेब्रेंथाइन, लेबीरेंथाइन इटा, इसका मतलब क्या है पहले तो हम लोग ये भी समझेंगे। दूसरा, इसका जो स्पेलिंग मिस्टेक है, आ, कौन सा स्पेलिंग मिस्टेक नहीं है, you have to tell me. मतलब कौन सा वर्ड है जो स्पेलिंग में दोस्तों क्या है, राइट है। कौन बताएगा मुझे राइट आंसर क्या होना चाहिए? L A B I R I N T H I N E या फिर दोस्तों L A B Y R I N T H I N E. देखो भाई बिल्कुल सिंपल सी बात है, तो राइट आंसर इसका एकदम क्रिस्टल क्लियर पड़ा हुआ है और देखते हैं आपको समझ में आ जाएगा क्या बी। अब इसका मीनिंग क्या होता है, एग्जाम में इसका सिनोनिम या एंटोनिम बहुत पूछा जाता है। लेब्रेंथाइन का दोस्तों क्या मीनिंग होता है, भूल भुलैया, भूल चूक जिसको हम कहते हैं। और स्पेलिंग दोस्तों एल ए बी वाई ही होगा, R I N T H I N E, labyrinthine, भूल भुलैया कहिए, भूल चूक कहिए, मीनिंग ये होता है। बाकी किसी का भी स्पेलिंग राइट नहीं है, तो दोबारा देख लीजिए, वर्ड बहुत अच्छा है, एल ए बी वाई, बिल्कुल। आगे बढ़ते हैं, ठीक है ना। चलिए नेक्स्ट, एक्सप्लिसिट। देख रहे हैं ये क्वेश्चंस मुझे ना बहुत सारे एग्जाम्स में मिले हैं एक्चुअली, मैं देख रहा हूं ये क्वेश्चंस मुझे कभी किसी एग्जाम में मिल रहा है, फिर कभी किसी और एग्जाम में मिल रहा है, तो क्वेश्चंस आपको देखने को कहीं ना कहीं मिलते ही रहेंगे। एक्सप्लिसिट मीनिंग आपको बताना है, और देखिए क्या बताना है दोस्तों, एंटोनियम आपको बताना है। पहला वर्ड है इलूसिव, एलूसिव, एम्बिडेक्सटीरियस और दोस्तों एम्बिगुअस। एक्सप्लिसिट का मतलब होता है समथिंग दैट इज क्लियर, ऐसी कोई चीज जो क्लियर है। मतलब अगर मैंने कोई स्टेटमेंट दिया है या मैंने कुछ आपको पढ़ाया है और उसमें आपको डाउट नहीं है, तो आप कहेंगे this is explicit, this is clear, undoubtable, है ना। अनक्लियर का ऑपोजिट है दोस्तों, किसका? अनक्लियर का ऑपोजिट है। तो प्लीज टेल मी कि राइट आंसर क्या होना चाहिए। नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत ज्यादा कराने वाला हूं, ठीक है ना। अभी थोड़ा सा कम इसलिए रखा था क्योंकि मैं सोच रहा था कि नोटिफिकेशन आ जाए, लेकिन अब नोटिफिकेशन आ चुका है और पीआरटी का नोटिफिकेशन भी जल्दी आपको देखने को मिलेगा। हाँ जी, तो राइट आंसर क्या होना चाहिए जल्दी से बताओ भाई। क्वेश्चन नंबर थर्ड का राइट आंसर आप लोग के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए। एक्सप्लिसिट का मतलब क्या कहा मैंने, क्लियर होता है, मतलब जिसमें आपको डाउट ना हो। तो राइट आंसर दोस्तों एम्बिगुअस हो जाएगा, doubtful. Four is the right answer. अब एम्बिडेक्सटीरियस क्या होता है, इलूसिव क्या होता है, एलूसिव क्या होता है। एम्बिडेक्सटीरियस की अगर मैं बात करता हूं, एक ऐसा पर्सन जो दोनों हैंड्स का इक्वली यूज करता है, एक ऐसा पर्सन जो दोनों हाथों का इक्वली यूज करता है, उसको एम्बिडेक्सटीरियस पर्सन कहते हैं। क्या कहते हैं? एम्बिडेक्सटीरियस पर्सन कहते हैं। मतलब नहीं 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 मीना, बहुत अच्छा, ध्यान से सुनते हैं। मैं चाहता हूं कि सब लोग कमेंट करें, गलत भी होगा तब भी बात करेंगे। एम्बिडेक्सटीरियस आज के बाद कभी मत भूलिएगा। सुनिए, M B A M B I, M B का मतलब ही अगर एम बी वर्ड आज के बाद कहीं पर आ जाए, ये एक रूट वर्ड है जिसका मतलब होता है बोथ। क्या होता है? बोथ। ध्यान दीजिए, आपने एक मूवी देखी होगी थ्री इडियट्स। उस थ्री इडियट्स मूवी में जो वायरस नाम का प्राणी है, जिसका नाम वायरस रखा हुआ था, है ना, एक करैक्टर था वायरस, वो दोनों हाथों का इक्वली यूज करता था। जैसे जितना हम लेफ्ट से लिखते हैं उतना ही हम राइट से लिखें, जितना हम लेफ्ट से लिखते हैं उतना ही अगर हम राइट से लिखें, एक ऐसा पर्सन जिसके दोनों हाथों का इक्वली यूज होता है, उस पर्सन को या वो इक्वली यूज कर सकता है, उसको एम्बिडेक्स्ट्रियस कहा जाता है। आपके जो अटल बिहारी वाजपेयी जी जो प्रधानमंत्री थे, अब तो नहीं रहे, वो भी एम्बिडेक्स्ट्रियस ही पर्सन थे। उनके दोनों हाथों इक्वल यूज करते थे। जैसे मैं लेफ्ट हैंडेड हूं, कोई पर्सन हो सकता है राइट हैंड लेफ्ट हैंडेड हो, है ना, लेकिन ऐसा पर्सन जो लेफ्ट का भी उतना इक्वल यूज करता हो और जो राइट का भी उतना इक्वल यूज करता हो, लेफ्ट राइट दोनों का इक्वली यूज करने वाले पर्सन को एम्बिडेक्स्ट्रियस पर्सन कहते हैं। और एम्बी का मतलब बोथ होता है, क्या होता है? बोथ होता है। तो राइट आंसर एम्बिडेक्स्ट्रियस तो नहीं होगा। अब बात करते हैं, देखिए एलुसिव। एलुसिव समझिए एलुजन से बना हुआ वर्ड है। एलुजन, एलुजन सब लोग समझते हैं, इल्यूजन, सॉरी इल्यूजन। एलुसिव मतलब वहीं से बना वर्ड है, हम कहते हैं उसको ना इल्यूजन हो रहा है इस बारे में। जैसे कोई किसी भी चीज को लेकर आपको भ्रम बन जाता है तो वो सारी चीजें एलुसिव थिंग्स हैं। एलुसिव का मतलब ही भ्रम होता है, है ना। अगर किसी ने कोई ऐसा स्टेटमेंट दिया है या किसी को कोई ऐसा एक्शन लग रहा है कि भाई इसमें इल्यूजन है, तो वो एक्शन एलुसिव एक्शन है, मतलब इल्यूजन से भरा हुआ, धोखे से भरा हुआ, भ्रम जिसका मतलब होता है। तो एलुसिव मतलब भ्रमित होता है। एलुसिव का मतलब क्या होता है? भ्रमित। हम कहते हैं मुझे ना कुछ ऐसा फील हो रहा है कि शायद मैं इस चीज को लेकर इल्यूजन में हूं, तो उस समय वो जो एक्शन हो रहा है वो एलुसिव एक्शन है। कौन सा एक्शन है भैया? एलुसिव एक्शन है। उम्मीद करता हूं मेरी बात समझ में आएगी। अब ये इलूसिव बहुत बार पूछा गया, तो एलुसिव को दोस्तों इल्यूजन से याद कर लो, भ्रम पैदा करने वाली कोई भी चीज उसको एलुसिव कहा जाता है। उम्मीद करता हूं क्लियर हुआ होगा। इलूसिव, इलूसिव क्या होता है दोस्तों, ध्यान सुनिए। Elusive very very most important है, आपके एग्जाम में मिलेगा। ऐसी कोई चीज जिसको पाना मुश्किल होता है, not easy to catch, not easy to catch, not easy to catch कहिए, नॉट इजी टू गेट कहिए, जिसको पाना बड़ा मुश्किल काम है। जैसे हम कहते हैं आजकल एक अच्छी जॉब पाना इलूसिव हो गया है, मतलब आसान नहीं है, not easy to get easily. किसी भी चीज को पाना जब मुश्किल हो, मतलब किसी चीज को आसानी से आप नहीं पा सकते, उसको दोस्तों कहा जाता है। हाँ दोस्तों, wonderful example for three idiots, thank you ji, thank you very much Amol ji. तो थ्री इडियट्स क्लियर हुआ होगा, आप लोग अप्रिशिएट करते हैं, अच्छा लगता है। एक बच्चे ने कहा Amol ji thank you, thank you very much dear, ठीक है ना। तो एम्बिडेक्स्ट्रस क्लियर हो गया होगा, ठीक है भाई। एक्सप्लिसिट क्लियर हो गया, जिसमें कुछ डाउट ना हो वो एक्सप्लिसिट है। कोई स्टेटमेंट आपने सुना है, है ना, कोई भी पैराग्राफ आपने पढ़ा है, आप कहेंगे ये पैराग्राफ मुझे क्लियर है तो ये पैराग्राफ मुझे एक्सप्लिसिट है। और जब चीजों में डाउट होने लगे तो एम्बिगुअस होता है। एम्बिगुअस का मतलब ही डाउटफुल होता है, तो राइट आंसर यहां पर फोर हो जाएगा। इल्यूसिव क्लियर हो गया। हमने कहा एक ये बहुत मुश्किल काम है, है ना। एक अच्छी जॉब पाना इलूसिव काम है। तो इलूसिव मतलब जिसको आप आसानी से नहीं पा सकते, किसी भी चीज को जिस तक आप आसानी से नहीं पहुंच सकते, आसानी से उसको कैच नहीं किया सकता, वो सारी जॉब इलूसिव जॉब है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फोर, फोर और इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के लिए वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट। देखो यार, अगर आप पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं तो एग्जाम तक मैं टीजीटी पीजीटी में इतने क्वेश्चंस करा दूंगा। ये क्वेश्चंस भी एक्चुअली टीजीटी का है, अगर आप ध्यान दें, मैंने यहाँ पर सन नहीं लिखा, आगे जो क्वेश्चंस आएंगे उन पर सन लिखा हुआ है। दो चार क्वेश्चंस मैं मिक्स करके वो डालूंगा जो मुझे लगता है कि इस कंसेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन आपको एग्जाम में मिल जाना चाहिए। आगे बढ़ते हैं जी, समझिए, very very most important word, sorry very very most important question. All his statements duly testify his truthfulness and honesty. पहले तो आप लोग बताओ कि राइट आंसर क्या होना चाहिए। पहले थोड़ा सा सोचना है, मेरे साथ साथ हल्का सा अगर आप सोचेंगे तो आंसर अपना मिल जाएगा। जी अमोल, मीना, बाकी और लोग भी जो लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, मैं चाहूंगा यार सब लोग प्लीज कमेंट लिखा करो ताकि हम, मुझे भी क्लियर हो कि हाँ मेरी बात आपको समझ में आ रही है। उसके जो सारे स्टेटमेंट्स हैं, उसके जो स्टेटमेंट्स हैं वो ड्यूली टेस्टिफाई है। टेस्टिफाई का मतलब होता है गवाही देना, किसी चीज का टेस्ट देना। जैसे कोई विटनेस होता है कोर्ट में तो वो ना गवाही देने आता है कि सच क्या है झूठ क्या है। विटनेस तो गवाही देता है ना किसी चीज का, किसी चीज का साक्ष्य बनना, किसी चीज की गवाही देना। तो उसके जो सारे स्टेटमेंट्स हैं वो ड्यूली है। मतलब समझ गए ड्यूली क्या होता है, जब एक बात के दो मीनिंग निकल रहे हो। ड्यूली टेस्टिफाइड किसको, उसकी ट्रूथफुलनेस को। ट्रूथफुलनेस का मतलब सब लोग जानते हैं सच्चाई होता है, और किसको दोस्तों, ऑनेस्टी को। हाँ जी, राइट आंसर क्या होना चाहिए, टेस्टिफाइड टू। टेस्टिफाई के साथ आंखें बंद कर लो, प्रीपोजिशन हमेशा टू लगाओगे। जैसे हम कहते हैं I am interested in you, I am interested in you, तो टेस्टिफाई के साथ प्रीपोजिशन जो फिक्स रहता है वो टू रहेगा और कोई भी प्रीपोजिशन यहां पर नहीं लगाना है। जैसे मैं किसी पर्सन को कहता हूं कि मैं तुम्हें इंटरेस्टेड हूं, तो हम इंटरेस्टेड के साथ एक प्रीपोजिशन लगाते हैं, वो है in. I am interested in you, she is interested in me. अब यहां पर इंटरेस्टेड के साथ आप इनटू नहीं लगा सकते, इंटरेस्टेड के साथ टू नहीं लगा सकते, इंटरेस्टेड के साथ विद इन नहीं लगा सकते। इनको कहा जाता है फिक्स्ड प्रीपोजिशंस। क्या बोला जाता है भैया, फिक्स्ड प्रीपोजिशन। ध्यान दीजिए, तो टेस्टिफाई देखते ही आपको टू लगाना है, आंखें बंद करके, कोई टेंशन नहीं लेना है। बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड। देखो क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक्चुअली मैंने पेपर का लेवल वो कर दिया है जो आपके एग्जाम में बार बार आ रहा है, वो लेवल मैं करा रहा हूं। EMRS के एग्जाम का बहुत एनालिसिस किया मैंने, ठीक है ना। अब आगे जितने भी एग्जाम होंगे उन्हीं के एनालिसिस के अकॉर्डिंग मुझे, मैं क्वेश्चन सर्च करके लेकर आऊंगा और जो प्रीवियस ईयर है वो पूरा खत्म करूंगा, और उस लेवल पर मुझे लगता है कि इस कंसेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन आना चाहिए, तो डेफिनेटली मेरे सेशंस में आपको देखने को मिलेगा। हाँ दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है, कौन बताएगा मुझे? Every morning sun rises in the east. तो बहुत प्यारा क्वेश्चन है और आज के बाद कभी आप इसमें गलती भी नहीं करेंगे। अभिनव कह रहे हैं थर्ड राइट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? थर्ड राइट आंसर हो जाएगा। यार सब लोग बताया करो please. Every morning sun rises in the east, आपके अकॉर्डिंग यहां पर जो एरर है वो क्या होना चाहिए, प्लीज टेल मी।
हाँ दोस्तों हरी अप 4। एक स्टूडेंट ने मुझे कहा 4। देखो क्वेश्चन को देखते ही जल्दी से कमेंट किया करो, जितनी जल्दी कमेंट आप लोग करोगे उतनी जल्दी मैं समझ जाऊंगा कि हाँ भाई चलो मुझे आगे बढ़ना है। 4, ध्यान से सुनिएगा। नहीं दोस्तों, एक बहुत इंपॉर्टेंट, अमोल बहुत बढ़िया यार, मीना द। एक्चुअली जितने भी नेम्स ऑफ प्लेनेट्स हैं, जितने भी नेम्स ऑफ क्या है प्लेनेट्स हैं, उनसे पहले द आता है। द मून होता है, द सन होता है, ठीक है, द वीनस होता है। जितने भी प्लेनेट्स के नेम है आंखें बंद कर कर द लगा दीजिए। गंगा से पहले the, names of rivers, names of planets, जितनी भी होली बुक्स हैं, जैसे देखिए द गंगा, द यमुना, द ब्रह्मपुत्रा, जितने भी रिवर हैं उनसे पहले द आता है, जितने भी प्लेनेट्स हैं उनसे पहले द आता है, जितने भी डायरेक्शंस हैं उनसे पहले द लगाते हैं। और देखिए यहां पर इससे पहले हमने द लगा रखा है, तो वहां पर हम लोग the sun rises in the east, the sun rises in the east, तो राइट आंसर 1 होगा, 1 पार्ट में एरर है, द सन राइजेस। कोई बात नहीं अमोल, सॉरी की नीड नहीं है मेरे भाई, आपको ना बस कमेंट करना है। एक्चुअली जानते हो क्या, गलत सही तो मैं करूंगा यार, डोंट वरी। पढ़ने वाले स्टूडेंट चाहिए बस, बकवास वाले नहीं चाहिए, इतना सा चाहता हूं। जो पढ़ना चाहते हैं भाई, जो सिलेक्शन लेना चाहते हैं वो आ जाओ। सॉरी की मुझे बिल्कुल नीड नहीं कभी भी। हाँ, कुछ चीजों को लेकर मेरे आपके बीच में विवाद हो सकता है, उन चीजों को मिलकर बैठेंगे, सॉल्व करेंगे, ठीक है ना। आइए आगे बढ़ते हैं। तो the sun rises in the east, very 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 most important question, और बहुत बार आपको एग्जाम में देखने को मिलेगा। Very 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 most important. Meena से उम्मीद करता हूं मैं कि मीना इसका राइट आंसर बताएंगी, पता नहीं क्यों मुझे ऐसा लगता है। वेरी वेरी मोस्ट इंपोर्टेंट। अच्छा यही नहीं, जितनी थ्योरी है ना वो सारी तो मैं यहां कवर कर देता हूं। हाँ भाई, कौन बताएगा नेक्स्ट क्वेश्चन का answer? Please tell me. Hurry, very very most important question है। <clears throat> बिलीव मी, कह रहा है मुझ पर विश्वास करो। आई एम बिलीविंग, मैं सॉरी आई एम बिलीविंग, मैं विश्वास कर रहा हूं, वट एवर, जो कुछ भी, वट एवर मतलब जो कुछ भी, यू हैव सेड, जो तुमने कुछ भी कहा है, यू हैव सेड कि जो कुछ भी तुमने कहा है मैं उस पर विश्वास कर रहा हूं। हाँ जी मीना, <clears throat> देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है। बिलीव नॉट, ध्यान से मेरी बात को सुनेंगे। हमने आज तक अपनी भी लाइफ में कभी ये नहीं बोला आई एम हिटिंग यू। बताओ, अच्छा कभी बोला है? मैं तुमसे नफरत कर रहा हूं। सोचकर देखिए, ये एक्चुअली टेंस की एरर है। आई एम हिटिंग यू कभी नहीं बोला होगा आपने। आई एम लविंग यू मतलब मैं तुम्हें प्यार कर रहा हूं, आई एम लविंग यू। देखो ये सेंटेंस ही गलत है। बोलने में अगर आप सोच रहे हो इज आर एम के साथ आई एन जी लगा हुआ है, इज आर एम के साथ क्या लगा हुआ है, आई एन जी लगा हुआ है, और इज आर एम के साथ आई एन जी हमने प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस में पढ़ा था। इज आर एम के साथ हमने आई एन जी, बहुत बढ़िया। एक्चुअली इंग्लिश में बहुत बढ़िया, जो मैं सुनना चाह रहा था, एक बच्चे ने कहा स्टेटिव वर्ब। एक्चुअली ध्यान से सुनो, यहां पर अगर दोस्तों मैं ये कहता हूं my loving husband, my लविंग हस्बैंड। तो यहां पर एक बहुत इंपॉर्टेंट बात, माई लविंग हस्बैंड, यहां पर लविंग एक एडजेक्टिव है, लव में आईएनजी लगाया और हस्बैंड क्या है, नाउन है, तो ये तो ठीक है my loving husband. Actually English में कुछ वर्ड हैं जिनमें आईएनजी लगाकर आप मेन वर्ब की तरह अगर यूज करेंगे तो वो मीनिंगलेस हो जाते हैं। कुछ कॉन्टेक्स्ट में आईएनजी लगाकर आप उसे यूज कर ही नहीं सकते। Love, hate, smile, feel, taste, believe, trust, और यही नहीं, एक वर्ड और मैं सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड लिख रहा हूं, नो। नो को लेकर बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है। She is knowing me, she is knowing me. English में और भी कुछ वर्ड हैं, मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं, love, hate, smile, feel, taste, sound, trust, believe और दोस्तों नो। जनरली इनमें आईएनजी लगाकर इन्हें वो मेन वर्ब की तरह यूज करता है। किसकी तरह यूज करता है? मेन वर्ब की तरह। तो दोस्तों इनमें आईएनजी लगाकर, एक वर्ड है सी, सी एस डबल ई, इसमें भी आईएनजी लगाकर मेन वर्ब की तरह अगर यूज करेंगे तो इसका कॉन्टेक्स्ट, इसका कॉन्टेक्स्ट ही बदल जाता है। सी में आईएनजी लगाकर आप दूसरे कॉन्टेक्स्ट में तो यूज कर सकते हैं, पर देखने वाले कॉन्टेक्स्ट में यूज नहीं कर सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं यहां तक मेरी कुछ बात क्लियर हुई होगी। राइट होगा, सुनिए, आई बिलीव, एम नहीं आएगा, आई बिलीव, क्योंकि प्रेजेंट इंडेफिनिट है, ध्यान दीजिएगा। आई बिलीव, बिलीव मी, मुझ में विश्वास करो, आई बिलीव, एम बिलीविंग पूरा हटाना पड़ेगा आपको, आई बिलीव, क्योंकि जब प्रेजेंट इंडेफिनिट में आई होता है और आई को प्लूरल माना जाता है तो हम एस ई एस नहीं लगाते। आई बिलीव, मैं विश्वास करता हूं, व्हाट एवर यू सेड। तो राइट आंसर सेकंड है, बहुत अच्छा। राइट आंसर क्या हुआ? सेकंड हुआ। और भी कोई वर्ड अगर आपको याद आ रहा है तो प्लीज आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, ठीक है ना। लेकिन दोस्तों अगर ये कहता हूं, देखिए, seeing is believing, seeing is believing, seeing is believing, अब ये एकदम राइट है, क्योंकि यहां पर ना तो ये वर्ब है और ना ये वर्ब है, दोनों अपने आप में जीरो नाउन है। सीइंग इज बिलीविंग, एक कहावत है कि देखना ही विश्वास करना है। अब ये दोस्तों यहां पर सब्जेक्ट की जगह यूज हो रहा है और ये दोस्तों यहां पर ऑब्जेक्ट की तरह यूज हो रहा है, वर्ब कोई भी नहीं है। अगर मैं कहता हूं ही इज बिलीविंग, तो अब बिलीविंग वर्ब बन गया, ही इज सीइंग मी, अब ये गलत हो गया है, ठीक है ना। लेकिन आप उनका, उम्मीद करता हूं मेरी बात समझ में। Sir please explain have and having, बहुत अच्छा, बिल्कुल एक बहुत अच्छा क्वेश्चन आपका है, हैव और हैविंग। देखिए हैव और हैविंग को आप यूज कर सकते हैं डियर, क्योंकि हैव के दो मतलब होते हैं। हैव का मतलब एक तो रखना होता है और एक हैव का मतलब खाना भी होता है। जैसे मैंने कहा I am having food, I am having food, तो यहां पर हैविंग का मतलब दोस्तों ईटिंग से मतलब है। हैज हैव का मतलब, ध्यान सुनिए, हैज हैव का मतलब जब ईट होता है, आपने सुना होगा have lunch, have breakfast, have tea. जब हैज और हैव का मतलब क्या होता है, ईट होता है, तो आईएनजी लगा सकते हैं। आई एम हैविंग ब्रेकफास्ट, मैं ब्रेकफास्ट कर रहा हूं। लेकिन दोस्तों रखने वाली फॉर्म में फिर हैव में आईएनजी नहीं आता। हम कहते हैं I have a book, I have a book, मेरे पास एक किताब है। अब यहां आईएनजी बिल्कुल नहीं, मैं किताब रख रहा हूं तो वो तो रोंग हो जाएगा, लेकिन हैव में आईएनजी लगाकर आप ईट वाली फॉर्म में यूज कर सकते हैं, खाने वाली फॉर्म में खूब यूज करें। अमोल, उम्मीद करता हूं मेरी बात समझ में आई होगी। जैसे we are having, we are having breakfast, हम ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, तो हैव में आईएनजी लगाकर आप उसे ईट वाली फॉर्म में यूज कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों सिर्फ ईट वाली फॉर्म में ध्यान दीजिएगा, हैविंग नहीं तो फिर हैविंग के साथ अगर थर्ड फॉर्म आएगा, हैविंग के साथ अगर थर्ड फॉर्म आएगा तो फिर वो परफेक्ट पार्टिसिपल बन जाता है। क्या बन जाता है? परफेक्ट पार्टिसिपल बन जाता है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, और ये क्वेश्चन भी आपके एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन है, टीजीटी का क्वेश्चन है, मैं बता दूं आपको। और टीजीटी नहीं यार, मुझे क्वेश्चंस पता नहीं, मैं जो एक्चुअली जानता हूँ क्या है, मैं बार बार इन क्वेश्चंस को दूसरे एग्जाम में देखता हूँ, फिर मुझे किसी और एग्जाम में मिल जाते हैं। तो हैव का और हैज का मतलब समझ में आ गया, जैसे हम कहते हैं have breakfast, have lunch, have tea, तो वहां पर हम हैव में आईएनजी लगा सकते हैं। लेकिन हैविंग के साथ अगर थर्ड फॉर्म आएगा किसी भी सेंटेंस में तो दोस्तों वो बन जाता है परफेक्ट पार्टिसिपल। क्या बन जाता है? परफेक्ट पार्टिसिपल। उम्मीद करता हूं मेरी बात आप लोगों को क्लियर हुई होगी, प्लीज। हाँ जी, नेक्स्ट बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कौन बताएगा मुझे? क्वेश्चन नंबर सेवन, एडवर्सिटी। एडवर्सिटी का दोस्तों आपको सिनोनिम फिल करना है, ध्यान दीजिएगा क्या सिनोनिम फिल करना है, और एडवर्सिटी का जो सिनोनिम है वो यहां से आपको चूज करना है, ध्यान दीजिएगा इन चारों में से एक में से। द सेज, सेज का मतलब होता है साधु, साधु संत। साधु ने कहा वन शुड कीप पेशेंस, कोई भी आदमी उसे पेशेंस रखना चाहिए। क्या रखना चाहिए? उसे पेशेंस रखना चाहिए। क्या करने, किस दौरान? During good times, tribute, challenges या हार्डशिप्स। यस दोस्तों, हरी अप। हाँ, she is having lunch now, वो अभी लंच कर रहा है। She is having no lunch, वो अभी लंच कर रही है। मतलब इसका मतलब है she is having lunch now का मतलब है she is taking lunch now, या फिर यूं कहिए she is eating lunch now. बहुत अच्छा यार, वेरी नाइस। हाँ जी दोस्तों, क्या साउंड नहीं आ रहा? ए एस चौहान कह रहे हैं कि सर क्या मेरी आवाज आप लोग तक पहुंच रही है, नहीं पहुंच रही है, पहले मुझे बता दो। हार्डशिप्स, हार्डशिप्स, उम्मीद करता हूं आवाज तो यहां तक आ रही होगी। हाँ जी दोस्तों, हार्डशिप्स बिल्कुल। एडवर्सिटी का मतलब मिसहैप होता है, डिजास्टर होता है। क्या होता है? डिजास्टर होता है, D I S S T R, disaster होता है, हार्डशिप्स होता है, तो राइट आंसर हार्डशिप्स हो जाएगा। ट्रिब्यूट किसी को श्रद्धांजलि देना होता है, गुड टाइम अच्छा टाइम होता है, और चैलेंज होता है दोस्तों आप सब लोग जानते हैं किसी को चुनौती देना, तो राइट आंसर फोर हो जाएगा चैलेंजेस। आगे बढ़ते हैं, हार्डशिप्स, ठीक है ना। साधु ने कहा है कि किसी को भी पेशेंस रखना चाहिए हार्डशिप्स जब कठिनाई आती है उसके दौरान। बहुत प्यारा क्वेश्चन है, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी कहूंगा इसको, प्यारे के साथ साथ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कहना मेरी मजबूरी है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। हाँ जी, कौन बताएगा राइट आंसर? हाँ, फूड के सेंस। आइए दोस्तों जी, very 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 most important. और आपको अगर मेरी बात पूरी सुनी तो आपको आज के बाद इस क्वेश्चन में आप कभी गलती नहीं करेंगे, ये मेरी गारंटी है। देखो आपके एग्जाम में जो लेवल मैंने नोट किया ना वो कोई टफ लेवल नहीं है। अगर कोई भी स्टूडेंट थोड़ी सी तैयारी कर लेता है तो अच्छे क्वेश्चन। हाँ, फूड की सेंस में हैविंग इज राइट, बहुत बढ़िया, हैविंग इज राइट। फूड की सेंस में कई बार इसको ना टेक की सेंस में खूब यूज करते हैं, टेक है ना, ईटिंग वाली सेंस में। Hema was so affected by the movie that she has not speak a word to anyone for a week. Hurry up, कितने लोग मुझे बताएंगे कि राइट आंसर क्या हो जाना चाहिए? कौन बताएगा मुझे? अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यार। <clears throat> देखिए, Hema was so affected, affect हमेशा निगेटिव, अफेक्ट का मतलब होता है प्रभावित होना। वो इतनी अफेक्ट हुई थी किससे? मूवी से, that she has not speak a word to anyone for a week. Sorry, माफ करिएगा, ये दो दो जो दो बार लिखे हैं इसको आप हटा देंगे। कितने लोग मुझे बताएंगे कि राइट आंसर क्या होना चाहिए? सबसे पहले तो जो भी टेंस होता है उसका टेंस देखिए, was so affected, was so affected, ये यहां पर पास्ट आ रहा है, वाज सो अफेक्टेड। अफेक्ट का मतलब होता है, देखिए ध्यान से सुनो, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट बताऊंगा, A double F E C T और दोस्तों E double F E C T, ये नाउन है और इसको हम वर्ब की तरह भी, सॉरी नाउन और वर्ब दोनों की तरह यूज करते हैं, लेकिन ये सिर्फ वर्ब है। और अफेक्ट का यूज हमेशा निगेटिव में करना है, A double F E C T का यूज किसमें करना है? निगेटिव में करना है। इस चीज का ध्यान रखेंगे। जैसे आप किसी पर्सन का एक्सीडेंट हो जाता है तो वो अफेक्ट होता है। हमने कोई मूवी देखी, उसका बहुत गहरा सदमा हम पे लगा है, या हमारे जो विचार हैं वो निगेटिव हो गए हैं, हमारे जो आइडियाज हैं। A double F E C T negative होता है और E double F E C T का यूज हम लोग नाउन और वर्ब दोनों की तरह यूज करते हैं, जिसका मतलब प्रभाव भी होता है और प्रभावित करना भी होता है। E double F E C T की मैं बात कर रहा हूं, प्रभाव भी करना होता है और प्रभावित करना भी होता है, लेकिन जब निगेटिव बात होगी तो वो अफेक्ट ही होगा, A double F E C T. हाँ, इंपैक्ट, इंपैक्ट जो आता है, जो इंपैक्ट है वो E double F E C T होता है, E double F E C T impact होता है। अफेक्ट हमेशा निगेटिव होता है और अफेक्ट का मतलब होता है किसी चीज को प्रभावित करना। A double F E C T always negative. Yes दोस्तों, कितने लोग मुझे बताएंगे राइट आंसर क्या होना चाहिए? देखो भाई, ये पास्ट है, हिमा जो है वो इतनी अफेक्टेड थी मूवी से की, अब पास्ट है तो आगे भी पूरा पास्ट ही हमें यूज करना पड़ेगा। तो ये प्रेजेंट है, हैज हैव के साथ हैज बीन आ रहा है, ये, ये प्रेजेंट कंटिन्यूअस से इज है, एक ही राइट आंसर है वो फोर होगा, that she did not speak a word, कि वो इतनी अफेक्टेड थी मूवी से कि उसने एक शब्द भी नहीं बोला एक वीक के लिए, एक वीक तक, देखिए फॉर अ वीक, एक वीक तक मतलब उसने कोई भी शब्द किसी को नहीं बोला, क्योंकि यहां पर वोज है तो आगे डिड नॉट के साथ वी वन ही लगाना होगा, डिड नॉट के साथ क्या, वी वन। उम्मीद करता हूं मेरी बात आपको समझ में आएगी। तो राइट आंसर 4 हो जाएगा। बाकी देखो has not been spoken, has not been spoken, भैया ये तो प्रेजेंट परफेक्ट का पैसिव है, हैज नॉट बीन स्पोकन। और वैसे भी दैट सी, इसकी कोई सेंस ही नहीं है फर्स्ट वाले की। That she is speaking, present continuous है बिल्कुल नहीं आएगा, पास्ट है तो आगे पास्ट में रखना पड़ेगा। और जो 4 है क्या है, 4, कि उसने एक शब्द भी नहीं बोला था, did not speak a word. आगे बढ़ता हूं, देखिए इतना आसान क्वेश्चन है कि इस क्वेश्चन को कोई भी कर देगा। डिड नॉट स्पीक वहां पर समझ में आ गया होगा मैं क्यों बोल रहा हूं। हाँ जी दोस्तों, क्लियर हुई मेरी बात या नहीं क्लियर हुई है, पहले तो ये बताओ। When I was young I play hockey, when I was young I play hockey. अगर आप देख रहे हैं कितना आसान सा क्वेश्चन है और टेंस का क्वेश्चन है, पास में जा रहा था, मैंने कहा व्हेन आई वाज यंग, जब मैं यंग था, I play hockey means I played hockey, I played hockey, तो मैंने हॉकी खेली थी, राइट आंसर। जब मैं यंग था तो मैंने हॉकी खेलता था मैं, या मैंने हॉकी खेली थी, आई प्लेड, तो राइट आंसर हो जाएगा 4 यहां पर देखिए, क्योंकि ये पास्ट है भाई, जब मैं यंग था मतलब अब बूढ़ा हो गया हूं, तब मैंने हॉकी खेली थी, I played hockey, I played hockey. तो दोस्तों राइट आंसर 4 हो जाएगा। प्ले के प्लेस पर आपको प्लेड लगाना होगा, क्या लगाना होगा, प्लेड लगाना होगा। क्वेश्चन नंबर 9 में यार बताओ यार, बात क्लियर है नहीं क्लियर है, कोई डाउट हो तो बताओ मुझे जल्दी से। आई प्लेड हॉकी, उम्मीद करता हूं ये, ये कॉन्टेक्स्ट क्लियर हुआ होगा। 4, जब मैं यंग था तो प्रेजेंट में तो यहां पर बात ही मत करिए। Very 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 most important idiom देखिए, है ना, क्या, a Penelope's web, a Penelope's web आपके एग्जाम में, हाँ इंप्रूवमेंट, यूज टू प्ले, हाँ देखिए या तो आप बिल्कुल, या तो हम बहुत अच्छा, ये सबसे अच्छा तरीका है, या तो आई प्लेड हॉकी या फिर आई यूज टू प्ले सबसे बेस्ट था। क्या बात है, आई यूज टू प्ले हॉकी ये सबसे बेस्ट था, बहुत बढ़िया यार। आई यूज टू प्लेड हॉकी, मैं हॉकी खेलता करता था, तो यूज टू प्ले तो खैर उसकी तो बल्ले बल्ले है, अगर आई प्लेड हॉकी लगा दोगे तब भी राइट है, लेकिन आई यूज टू प्ले हॉकी ज्यादा बेस्ट है, मैं हॉकी खेला करता था। क्या बात है अमोल, वेरी नाइस यार, यूज टू प्ले बहुत बढ़िया यार, देख रहे हैं आई यूज टू प्लेड हॉकी ये सबसे बेस्ट था। लेकिन आई प्लेड हॉकी का मतलब हो जाएगा कि सर हो सकता है एक बार ही खेली हो, ठीक है ना, आई प्लेड हॉकी तो मैंने हॉकी खेली थी, लेकिन आपका अच्छा है use to play. A Penelope's web, ध्यान समझेंगे, इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए, very very most important. A Penelope's web, a Penelope's web, कौन बताएगा राइट आंसर क्या होना चाहिए? वेब तो सब जानते हैं मकड़ी का जाला होता है, क्या होता है, मकड़ी का जाला होता है। तो यहां पर आप मकड़ी के जाले में फंस गए हैं, इसको ऐसे समझिए, ए पेनेलोप्स वेब कहां फंस गए हैं, मकड़ी के जाले में फंस गए हैं।
तो दोस्तों ये जो वेब है वो क्या है, वो मकड़ी का जाला है पूरा, और मकड़ी के जाले में ऐसा कहा जाता है कि फंस गए, वेब में फंस गए हैं, है ना, वेब से समझिए, सॉरी वेब मतलब जाला, उसमें फंस गए हैं, बाहर निकलना बड़ा मुश्किल हो रहा है। तो ध्यान सुनिएगा, एक ऐसी जॉब जो एंडलेस जॉब है, एक ऐसी जॉब जो कभी पूरी नहीं हो सकती, एक ऐसी जॉब जो एंडलेस जॉब है, ठीक है ना। ए डेली जॉब कहिए या एन इंपॉर्टेंट जॉब कहिए या यूँ कहिए एन एंडलेस जॉब, ठीक है ना। तो राइट आंसर हो जाएगा थर्ड। कोई ऐसा काम जो आप करते हैं जो खत्म नहीं होता, उसको दोस्तों ए पेनल ऑफ वेब कहा जाता है। क्या कहा जाता है? पैनल ऑफ वेब कहा जाता है। तो राइट आंसर थर्ड हो जाएगा, एंडलेस जॉब। दोस्तों ये जो पैराग्राफ है वो बहुत इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है और इसको लेकर बार बार क्वेश्चंस पूछे गए हैं। मैं चाहूंगा पहली दो मिनट आप लोगों के पास है, क्योंकि ये पैराग्राफ मैं पूरा कराऊंगा, ठीक है ना, फिर उसके आगे बात करते हैं। और मुझे लग रहा है कि राइट आपको ये नीचे वाला शायद दिख नहीं रहा है, तीन ही ऑप्शंस आपको शायद विजिबल है, ऐसा मुझे लग रहा है। देखिए ये जो क्वेश्चन आया हुआ है ये पीजीटी में पूछे गए क्वेश्चन है। किसमें? पीजीटी में पूछे गए क्वेश्चन है। एक बार दोस्तों पैराग्राफ को पढ़ते हैं और फिर बात करते हैं कि कैसे इसका आंसर आप लोग को फाइंड आउट करना है। मैं चाहता हूं सब लोग दो मिनट ले लीजिए पूरा पैराग्राफ को पढ़ने के बाद मैं साइड हो जाता हूं और फिर बात करते हैं।
क्वेश्चन नंबर 1 का राइट आंसर आप लोग को ही बताना है दोस्तों। सबसे पहले तो एक बार देखते हैं, न्यूटन की बात करें, न्यूटन वाज बॉर्न ऑन, कहां पर बॉर्न हुआ? Lincolnshire, England in 1643, where he grow up on a farm. देखिए वो जो पला बड़ा हुआ वो एक फार्म पर पला बड़ा हुआ। When he was a boy, जब वो लड़का था, he made lots of brilliant inventions like a windmill to grind corn. Corn को पीसने के लिए देखिए उसने एक विंड मिल बना दी। विंड मिल मतलब आटा चक्की जिसको आप कहते हैं, पीसने के लिए, ठीक है ना। A water clock and a sundial. However, Isaac didn't get brilliant marks at school. भाई उसको कोई अच्छे मार्क्स तो नहीं आए स्कूल में। When he was 18, Isaac went to study at Cambridge University. जब 18 का था तो कहां पर चला गया? कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटी में वो स्टडी के लिए चला गया। उसके बाद बात करते हैं, he was very interested in physics, mathematics and astronomy. और एस्ट्रोनॉमी सब लोग जानते हैं, मुझे शायद मीनिंग बताने का जरूरत नहीं होगा। एस्ट्रोनॉमर्स जो हैं वो एस्ट्रोनॉमी के जानकार होते हैं। But in 1665 the great plague, बीमारी की बात कर रहे हैं, which was a terrible disease spread in England and Cambridge University had to close down. भाई क्या हुआ फिर 1665 में एक बहुत बड़ी महामारी प्लेग आ गई और उस which was a terrible disease, भयानक डिसीज थी, spread in England, Cambridge University had to close down, उसे बंद करना पड़ा। Isaac return home to the farm, वापस भैया फार्म पर आ गया, है ना। और जब फार्म पर आ गया, Isaac continued study and experimenting at home. One day he was drinking a cup of tea in the garden, he saw an apple fall from a tree. यहां से कहानी शुरू होती है। उसने एक एप्पल देखा जो कहां से गिरा है? ट्री से। Why do apples fall down? देखिए कितनी अच्छी बात है। हाँ बहुत अच्छा। एक बच्चे ने मुझे कहा कि राइट आंसर सेकंड हो जाएगा, क्योंकि जरा देखिएगा क्वेश्चन क्या था, what is the gravity as described by Newton in the given passage? A force that pulls objects towards earth and keep the planet moving around the sun. और ये पूरा एकदम क्रिस्टल क्लियर मेंशन हो रखा है। कहां पर जरा देखिएगा, apples fall from instead of up, मतलब ऊपर जाने के बजाय नीचे क्यों गिरता है? फ्रॉम दिस, उसने क्या किया इससे, he form the theory of gravity. ये रहा देखिए, gravity is an invisible force which pulls object towards the earth. Right answer एकदम सेकंड है, एकदम क्रिस्टल क्लियर आंसर पड़ा होता है, सेकंड इज द राइट आंसर। बहुत अच्छा। बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 12 की। देखो भैया ये रहा क्वेश्चन नंबर 1 का right answer, gravity is an invisible force which pulls object towards the earth and keeps the planets moving around the sun. Question number 12 is on the screen. आज मैं सिर्फ ये पैरा ही करा, पैराग्राफ ही कराऊंगा, सिर्फ दो, दो से तीन क्वेश्चंस होंगे ओनली।
Why did Newton return home from Cambridge University? एकदम क्रिस्टल क्लियर मेंशन है। देखिए क्या हुआ, प्लेग जो डिसीज आई है 1665 में, the great plague which was a terrible disease spread in England. तो राइट आंसर कौन बताएगा मुझे क्या होगा? बिल्कुल एकदम क्रिस्टल क्लियर, फर्स्ट ही देखते राइट आंसर पड़ा हुआ है, because the university had to close down as there spread plague. 1 is the right answer यार। 12 का राइट आंसर एकदम क्रिस्टल क्लियर है, क्या हो जाएगा? 1 हो जाएगा। इसी की वजह से तो उसको क्लोज डाउन करना पड़ा। 1 इज द राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर 13, which of the following statement is incorrect according to the given passage? मैं पढ़ रहा हूं, एक बार सुनेंगे। Newton went to study at Cambridge in England, बिल्कुल डेफिनेटली। मुझे बताओ क्या ये राइट है क्या 1665 में? नहीं। देखिए न्यूटन तो पहले ही चला गया, लेकिन 1665 में जो ग्रेट प्लेग आया है, एक टेरेबल डिसीज, उसकी वजह से क्लोज डाउन। देखो देखते पहला ही राइट आंसर आपको लग, लगा देंगे, यही गलत है, ठीक है ना। क्यों गलत है बात समझ में आ गया होगा, क्योंकि दोस्तों 1665 में तो वो डिसीज स्प्रेड हुआ, उससे पहले वो गया है। तो यहां पर देखिए, when he was 18, Isaac went to study Cambridge University, he was very interested in physics, mathematics and astronomy. बाकी किसी को देखने की जरूरत ही नहीं है, आपको इनकरेक्ट बताना था तो राइट आंसर फर्स्ट हो जाएगा। क्या हो जाएगा? फर्स्ट हो जाएगा। भैया 1665 में तो वो स्टडी कर रहा था, है ना, वहां पर था already. Isaac Newton went to the study at Cambridge University in England, नहीं ऐसा नहीं, इसमें तो डिसीज आया था। तो राइट आंसर दोस्तों 1 हो जाएगा। उम्मीद करता हूं मेरी बात क्लियर हुई होगी। 1 क्या पूछ रहा है? टेरिबल। और देखिए ऑपोजिट वर्ड बताना है। टेरिबल सब लोग जानते हैं क्या होता है, हम कहते हैं मेरे लिए बहुत ही टेरिबल है, डरावना, भयंकर, अपैलिंगली होता है, डेयरिंग होता है, है ना, जिससे हमें डर लगता है, जो हमारे लिए क्या है, ड्रीडफुल है, आप कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? ड्रीडफुल कह सकते हैं आप, हॉरिफिक कह सकते हैं, है ना, कोई भी ऐसी चीज जो डर से भरी हुई हो। जी राइट आंसर क्या होगा? Which of the following best express the opposite meaning to the given word terrible. Yes दोस्तों, ये तो सिनोनिम हो गया। देखिए अपैलिंगली, ड्रेडफुल भी सिनोनिम है। हॉरिफिक एक फोर वर्ड जो लिखा है जो आपको दिखाई नहीं दे रहा होगा, H O double R I F I C, इसका मतलब भी डरावना होता है। राइट हो जाएगा कंजीनियल। देखिए बहुत अच्छा वर्ड है, ठीक है, जिस जो हमारे लिए क्या होता है, बेनिफिशियल जो चीजें होती हैं, जो चीजें डरावनी बिल्कुल भी नहीं होती, जिन्हें करने में हमें क्या लगता है, अच्छा लगता है, है ना, प्लीजेंट फील होता है, दैट इज क्या, कंजीनियल। तो राइट आंसर थर्ड हो जाएगा दोस्तों। उम्मीद करता हूं मेरी बात क्लियर हुई होगी आप लोगों को। 14 का आपको टेरेबल का एंटोनियम बताना था, मतलब वो चीजें जो प्लीजेंटफुल होती है, जो चीजें बहुत अच्छी होती है, या यूं कहिए beneficial to us, that is called congenial.
नेक्स्ट क्वेश्चन है 15 और ये आपका सेकंड लास्ट क्वेश्चन है दोस्तों। नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखिए, नोटिफिकेशन भाई अभी आप लोगों का आया है तो नंबर ऑफ क्वेश्चंस कल से ज्यादा आपको मिल जाएंगे देखने को। How was the theory of gravity formed by Newton? कैसे थ्योरी बनी यार, जो थ्योरी बनी है वो ग्रेविटी की है ना, कैसे बनी, कौन बताएगा इसका राइट आंसर क्या होना चाहिए? बहुत आसान सा क्वेश्चन है। देखो भाई उसने क्या किया, बताओ जल्दी से। देखो उसने क्या किया कि जो एप्पल है उसने देखा कि जो एप्पल है वो कहां से गिर रहा है, वो नीचे गिर रहा है। आ, ये देखिए, gravity is an invisible force which pulls object towards the earth and keeps the planet moving around the sun. Isaac was fascinated by light. He discovered that white light is in fact made of all the colors of the rainbow. तो सोचिए कि राइट आंसर क्या लगाएंगे आप लोग। क्विक, बहुत इजी है। After seeing a bird flying in the sky and falling, and second है after throwing some pebbles into sky to fly, after seeing an pineapple not flying in the sky, and fourth is after seeing an apple falling down instead of going up. अच्छा क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट भी है। हाँ भाई, जो लोग जुड़े हुए हैं तो राइट आंसर क्या होना चाहिए? क्विक क्विक जल्दी से भाई। Four, four, after seeing an apple falling down instead of going up. क्या राइट आंसर हो जाना चाहिए भैया? थर्ड या फोर्थ लगाएंगे। अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम में ऐसे क्वेश्चंस को आने की पॉसिबिलिटी बहुत ज्यादा रहती है। अरे माफ करिएगा, sorry for that. 4 is the right answer. After seeing an apple falling down instead of going up. भाई ऊपर जाने के बजाय वो एप्पल क्या हुआ नीचे, तो 4 एकदम बेस्ट आंसर था, आपको और कोई देखने की जरूरत नहीं थी। दोस्तों उम्मीद करता हूं कि पैराग्राफ क्लियर हुआ होगा, माफ करिएगा इस पैराग्राफ में इतने ही क्वेश्चंस थे, आज मैंने 15 ही क्वेश्चंस लिए हैं। नेक्स्ट जो सेशन होने वाला है उसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस ज़्यादा मिल जाएंगे कल से ही आपको देखने को, ठीक है ना। तो राइट आंसर दोस्तों एकदम 4 था, उसमें कोई टेंशन वाली बात नहीं होनी चाहिए। मैंने कोई क्वेश्चन, चलिए ठीक है, ठीक है दोस्तों, अब आप लोगों से कल मुलाकात होगी 6 बजे, तब तक अपना बहुत बहुत ध्यान रखिए। Take care, see you tomorrow. PDF जितने लोगों को चाहिए वो मेरा Telegram जो चैनल है ENGLISH BY NIKIJ TYAGI, इसकी पीडीएफ मैं वहां पर सेंड कर दूंगा। Thank you and thank you very much. जो लोग जुड़ गए हैं भैया मेरे साथ अभी जुड़े हैं उन लोगों को फिर बता दूं, कल फिर 6 बजे, अब इस क्लास का टाइम एवरीडे 6 बजे ही रहेगा यार, थोड़ा सा टाइमिंग चेंज किया है। 4 इज द राइट आंसर, 4 बिल्कुल डियर अनमोल, अमोल सॉरी। चलिए कल मुलाकात करते हैं। Thank you and thank you very much.